कि उस बुल्डोजर को अगर कोई रोख सकता है तो उसके दोनों पहियों के सामने भारत का सम्विधान और मंडल कमीशन ही रोख सकता है वरना और कोई ने रोख सकता है उनको मौका मिला तो वो मंदर भी बनवाए उनको मौका मिला 370 भी अटाए इंद्र में घवाल मारा गया तीन साल का आठ साल का बच्चा जाती के नाम आपने भी अच्छे काम किये मैं वो शक्स नहीं हूँ कि पिछले 30 साल में मंडल की लड़ाई ने उत्तर प्रदेश और बिहार की सत्ता में कुछ नहीं दिया ऐसा बिलकुल नहीं जब लखनव से नोइडा जाता हूँ तो हर सामंतवात मुझीवात की छाती पर चड़कर विर्सा फूले अंबिटक और पेरियार की मूर्तियां जब खड़ी दिखती हैं तो मुझे आत्मिश्वास मिलता है ये काम किया था उन्होंने और बिलकिस बानों के बलाकारी बेल पा करके माला से स्वागत पा रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं साउगंद मुझे इस मिटी की मैं देश नहीं बिकने दूँगा मुक्ह मंतरी रहा वो शक्स तो उसे जाती नहीं नजर आई चौदा में जब प्रधान मंतरी बनने आया तो कहा मैं OBC मां का बेटा हूँ वैसे ही फेक OBC वो है जैसे उसे चाय बेच के कभी किसी नहीं देखा फिर भी वो उसको बेच ले गए आपके पास कुरा मैदान खा लिए आप एक हात में जै भीम जै मंडल अम्बेटकर और लोहिया और दूसरे में परसुराम का फरसा माफ कीजिए वैचारिधारा से समझोता आपको कभी सत्ता तक नहीं पहुँचाए कि पुनरजनम और भाग्यवाद इन से निकला ब्रह्मणवाद ब्रह्मणवाद की क्या पहचान गिटपिट बोले करे नकाम मानववाद की क्या पहचान ब्रह्मणभंगी एक समान उन्होंने का मा आज तक तो हम गाजीपूर के आगे बढ़े नहीं जिसमें समता की चाह नहीं वह बढ़ियां इंसान नहीं समता बिना समाज नहीं बिन समाज जनराज नहीं जो जमीन को जोते बोए वो जमीन का मालिक होए राष्टपती हो या भंगी की संतान सबको सिक्ष सब को काम वर्ना होगी नीध हराम सिख्षा पर जो खर्चा हो बजत का थसमा हिस्सा ने सके जो वो सरकार निकम्मी है और जो सरकार निकम्मी है business पाकिस्तान क्या खाग जाएंगे T इसे मिट्टी में पैदा हुए दफ नहीं हो जाएंगे न बुलाए किसी की आये थे न निकाले किसी की जाएंगे तो बांटने की लड़ाई है आप कहेंगे रोजगार वो कहेंगे राम मंदिर आप कहेंगे स्वास्त वो कहेंगे 370 आप कहेंगे बेरोजगारी 45 साल में जादा वो कहेंगे मंदिर मस्जित के नीचे से खोजो मंदिर निकलेगा और जाते जाते केवल अपील मुझे पेरियार ललाई सिंग यादो यादार है बलिदान न सिंग का होते सुना बकरे बलिवेदी पर लाए गए नकाटे टिड़े पादब गए सीधों पर आरे चलाए गए बिशधारी को दोध पिलाया गया के चुए कटिया में फंसाए गए बलवान का बाल नबाका भया बलहीन सदात तड़ पाए गए के पुनर जनम और भाग्यवाद इन से निकला ब्रह्मणवाद ब्रह्मणवाद की क्या पहचान गिट पिट बोले करे नकाम मानववाद की क्या पहचान ब्रह्मणभंगी एक समान कि सो में नब्बे शोशित हैं शोशितों ने ललका रहा है धन धर्ती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है मिटे गरीबी और अमीरी मिटे चाकरी और मजबूरी पुनर जनम और भाग्यवाद इन से निकला ब्रह्मणवाद कवीर रैदास पल्टू दादो भीका बुले शा बाबा फरीद नजर आते हैं जो इस सारे कामगार जातियों के थे और उस विरासत को नारायन गुरु बस्वन्ना चोखा मिला और उनसे होते हुए महराश्ट और दक्षर भारत की जमीन पर क्रांती जोती जोती राव फूल और पेरियार और उसके बाद उत्तर भारत तक आते आते छत्रपति शाहुजी महराश्ट ले मशालें चल पड़े हैं लोग मेरे गाओं के अब अंधेरा जीत लेंगे लोग मेरे गाओं के वैसे कुछ लोग थे जिनके जहन में मनुस्मृती थी उन्होंने तिरंगे को नका उनके पुर्खों ने माफी नामा लेखा माफी मांगकर कहा कि हमें बाहर कर दीजिए हम ताउम्राब की मदद करेंगे आज वो लोग हर घर तिरंगा हर हाथ तिरंगा हम लाएं हैं तूफान से किष्टे निकाल के इस देश को रखना मेरे बच्चों समाल के और जो बच्चे थे उन्हें पढ़ने ही नहीं दिया गया कि इस देश को उस कस्ती को किसने निकाला था और कहां पहुँचाया था उनमें थे बिरसा फूले अंबिटकर और पेरियार जिनको आजादी के बाद दफन किया गया कि हम बचाएंगे सजाएंगे सवारेंगे तुझे हर मिटे नक्ष से निकार उभारेंगे तुझे अपनी शेहरक का लहू दे के सीचेंगे तुझे दार पे चड़के फिर राजनीत से हमें भी यह सिखा कर बोला गया था घर से के लहाबाद जा रहे हो तो केवल और केवल पढ़ाई करना राजनीत से दूर रहना इस शर्थ के साथ भेजा गया था तो अमुमन हम लोग दूर रहते थे चातर संग भवन से भी दूर से गुजरते थे लेकिन वो जो एक चुनाव था उस चुनाव में जब दक्षटा भाशन हो रहा था और वहाँ एक आवाज गुजती हुई मुझे सुनाई दी के हम बचाएंगे सजाएंगे सवारेंगे तुझे हर मिटे नक्ष से निकार उभारेंगे तुझे अपनी शहरक का लहु दे के सीचेंगे तुझे दार पे चढ़के फिर एक बार पुकारेंगे तुझे राह इमदाद की देखें ये भले तौर नहीं हम भगत सिंग के साथी हैं कोई और नहीं उस एक भाशन ने मुझे उस तरफ आकरशित किया और देखा तो वो शक्स जो भाशन दे रहा था कैफी आजमी कि इस नजम के बहाने और उसी के कुछ दिन बाद अरजुन सिंग जी को विशुद्याले बुलाया गया था अगर मैं सही हो तो अच्छा और उस समय जब हमें नहीं पता था क्योंकि हमें तो सिखा कर भेजा गया था केवल और केवल पढ़ाई करना है तो वो पता नहीं था कि यह जो इस समय विशुद्याले में हलचल हो रही है यह जो लड़ाई लड़ी जा रही है वो किस बात की लड़ाई है लेकिन उसका लाब हमें एमे में एडमीशन के दोरान मिला दिल्ले विशुद्याले में पिएचडी करने गए तब तक भी समझ में नहीं आया जाना तो चाहते थे जे एन यू एडमीशन नहीं हो गया दिल्ले विशुद्याले गए और मेरिट में आने के बाद भी जब हमें OBC केटिगरी में रखा गया तो पहले बार इस बात पर ध्यान गया कि हमसे कम नंबर वाले भी UR में हैं और हम OBC में क्यों हैं और जब इस बात को पढ़ते समझते वक्त लगा तो बहुत बाद में समझ में आया कि आज जहां भी हम या हमारे जैसे अगर इस मुल्क में भारत का समविधान और मंडल कमिशन लागू न हुआ होगा हम नहीं पहुँच पाते लेकिन यह बात समझने में बहुत वक्त लगा और आज इस बात को पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं कबूल करता हूँ और सबसे बड़ी चंता भी मेरी यही है कि जिस रास्ते जिस सीड़ी पर चल कर हम जैसे जाने कितने लोगों ने जो उनके पुर्खों ने खाब देखा था हमारे पूरुजों के हाथ में श्रम करने वाले हतियार हुआ करते थे कुदाल फावड़े से लेकर हाथ से श्रम करने वाली चीजे जाने कितनी पिढ़ियां खप गई जाने कितने लोगों ने संघर्ष किया ताकि हमारे हाथ से वो कुदाल फावड़ा और हल छूटे कलम और किताब हाथ में आए ताकि हम इस मुल्क का मुस्तक्बिल बदल सकें ऐसलिए मैं आज बीपी मंडल को याद करते हुए अपनी उस पूरी विरासत की जड़ों को महसूस कर रहा हूँ कि अगर बीपी मंडल या इन जैसे जाने कितने लोग न होते तो हमारा भी मुस्तक्बिल वही होता और हम कहीं उस भीड में खोए हुए केवल संख्या बन कर रह जाते और इस मुल्क में हुक्मरान वही बनते जो मुक्ष से पैदा हुए थे जो भुजाओं से पैदा हुए थे और मुझे याद आ रहा है वीपी मंडल को याद करते हुए इस मंच से याद किया गया विश्वनात प्रताप सिंग को 7 अगस्त 1990 इस बात की घोशना की मंडल लागू होगा 9 अगस्त 13 अगस्त होते हुए जब 15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से वीपी सिंग ने ये भाशन दिया कि मैंने इस मुल्क का राजनीत का व्याकरण बदल दिया है अब एक ऐसे बच्चे का जन्म हो गया है जिसे वापस मा के पेट में कभी ने डाला जा सकता वो काम काम्याब नहीं हो पाता अगर वीपी मंडल ने बहुत मेहनत से बहुत तर्क के साथ वो दस्तावेज न तयार किया होता जिसे चुनोती देने के लिए सम्विधान पीट के नौ जज़ेस की बंच बैठी वीपी मंडल को याद करते हुए सबसे आसान भाशन वो होगा और हम जैसे पढ़ने पढ़ने वोली लोगों के लिए तो और आसान होगा कि जितना वीपी मंडल के बारे में जानते हैं उसको बताएं और आपकी तालियां ले मगर मैं इसका उप्योग इस रूप में नहीं करूँगा मैं उसे आज की चुनोतियों से जोड कर उस दिशा में अपनी बात रखना चाहूंगा कि आज से बीस साल पचीस साल बात जब इस मुल्क के आजादी के सौ साल पूरे हो तो कहीं ऐसा नहों कि आने वाली पीड़ियां भूल जाएं क्यों कोई बिंदेश्चुई प्रसाद मंडल भी था वो खत्रा हमारे सामने है मंडल लागू हुआ आंदोलन करना पड़ा मंडल लागू होने के बाद मंडल बचा रहे आंदोलन करना पड़ा लाठियां खाई तमाम लोगों ने और नौ जजजेस की बेंच बैठी है क्योंकि पहला जो पिछड़ा वरगा योग था उसने ये रिक्मेंडेशन दे दिया था कि पिछड़ा पन जातिक आधार पर नहीं आर्थिक आधार पर होता है तो बीपी मंडल साब के सामने ये चुनोती थी कि एक ऐसा दस्तावेज बनाया जाए जिसमें पिछड़े पन को बहुत तार्किक और वैज्ञानिक पद्दति से व्याख्याइद किया जाए जिसे कोई खारिज न कर सके एसलिए मैं उस शक्स को याद कर रहा हूँ मैं उस शक्स को याद कर रहा हूँ इस मंच से जो जब बिहार का मुख्यमंत्री बना अब इससे समझिएगा कि हम किस मुल्क के बाशंदे हैं और ये बात आजादी के बाद की है जब वो बिहार के मुख्यमंत्री थे तो गंगा में चुकी याता यात होता था जल परिवहन तो तेल रिस गया और उसमें आग गई है विवेका नंद जहा नाम के शक्स ने बिहार विदान सवा में खड़े होकर भाशन दिया कि जब एक शूद्र मुख्यमंत्री की कुरसी पर बैठेगा तो गंगा में आग नहीं लगेगी तो और क्या होगा और ये ओन रिकॉर्ड है बिपी मंडल साब खड़े हुए उन्होंने कहा कि देखो ऐसा है कि गंगा में आग तो तेल रिषने से लगी है मगर तुमारे सीने में जो आग लगी है उसे मुझे और भरकाना है ताकि वो जारी रहे उस बिपी मंडल को हम याद कर रहे हैं उस बिपी मंडल को हम याद कर रहे हैं जिने जब ये जम्मेदारी सौपी गई उस समाजवादी प्रिष्ट भूमी से निकले नेता थे समाजिक न्याई की वचारकी के नेता थे और उन्होंने जब अपनी रिपोर्ट बनाई जिसे डॉक्टर अंबेडकर को अभी हमारे वरिष्ट आतितिगर कह रहे थे कि डॉक्टर अंबेडकर ने जो इस्तीफा दिया है वो इस्तीफा जो दो तीन बड़ी कारण थे हिंदू कोट बिल के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा कारण था वो लिखा है डॉक्टर अंबेडकर ने कि इस देश की आधी आबादी से ज़्यादा जो है उन पिछडे वर्ग के लोगों के लिए जो कमीशन बनाने का 340 का नुच्छेद है उस पर कोई काम नहीं हुआ इसकी नाराजगी में मैं इस कैबिनेट से इस्तीफा देता हूँ और आज़ाद भारत में डॉक्टर अंबेडकर को का गया कि वो किवल दलितों के नेता है तो डॉक्टर अंबेडकर तो चुनाओ हार गए उसके बाद धंक से तो डॉक्टर अंबेडकर को भी चुनाओ को एक पॉपुलर लीडर तो बने नहीं और आजादी के बाद तो डप्टर अमबेटकर को जमीन में दफन करने की पूरी कोशिश की गई हम लाएं हैं तूफान से किष्टे निकाल के इस देश को रखना मेरे बच्चों समाल के और जो बच्चे थे उन्हें पढ़ने ही नहीं दिया गया कि इस देश को उस कस्ती को किसने निकाला था और कहां पहुँचाया था उन्हें थे बिरसा, फूले, अमबेटकर और पेरियार जनको आजादी के बाद दफन किया गया पढ़ने ही नहीं दिया गया इस देश के बच्चों को सेलिबस से बाहर, इसे इलाबद वश्योद्याले में बहुत थोड़े से लोग थे जो इस वैचारिकी के रहे होंगे, तमाम वरिश्ट लोग बैठे हुए हैं लेकिन एक popular discourse में कहीं अमबेटकर फूले पेरियार थे ही नहीं और इसलिए मैं कहा रहा हूँ, जो राजनीत में नाकाम्याब हुआ, जो बहुत बड़ा कोई लीडर नहीं बना जिसने इतनी संपत्ति शायद नहीं जुटाई कि एडी और सीबी आई की रेड़ बेट पड़े वैसे लोग जमीन में दफ नहीं हुए, आने वाली पीडियों ने जब अपनी जड़ों की तरफ जहाकने की कोशिश की तो उसमें से बिरसा मुंडा, जैपाल मुंडा, अमबेटकर फूले पिरियार निकल कर आए, लम्रोहर लुहिया निकल कर आए और उनमें से हैं बीपी मंडल, और इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ, कि बीपी मंडल के पास जो विरासत थी, वो विजार धारा के विरासत थी, और उस पर उन्होंने एक दस्तावेश बनाया, और उस दस्तावेश के नाते जब मंडल लागू हुआ, तो मैं उस घटना को इस रूप में देखता हूँ, कि मंडल लागू होने के पहले का भारत कुछ और था, मंडल ने लागू होकर इस भारत का मुस्तक्बिल बदल दिया, इसलिए विभाजन रेखा आजाद भारत की मंडल कमिशन का लागू होना है, क्यों ऐसे आए, क्योंकि भई, अनुच्छे है, कि सम्विधान लागू होने के वक्त, किसने सम्विधान का विरोध किया था, इलहाबाद के लोगों और बुद्धिक लोगों के बीच, इशारा काफी है, तीन रंग का जंडा, हमारे यां कहावत है, भोजपूर में तीन तिगाडा काम बिगाडा, वैसे कुछ लोग थ थे, जिनके जहन में मनुस्मृती थी, उन्होंने तिरंगे को नकारा, भारत के सम्विधान को नकारा, जंगे आजादी को नकारा, उनके पुर्खों ने माफी नामा लिखा, माफी मांग कर कहा कि हमें बाहर कर दीजिए, हम ताउम्राब की मदद करेंगे, आज वो लोग, ह हर घर तिरंगा, हर हाथ तिरंगा, हम समाजवादी, अमबिटकरवादी, समाजिक न्याएक के विचारधारा के लोग, पहले से तिरंगे को जीते हैं, हमारे घरों में पैसा नहीं हुआ करता था, स्कूल में जाते थे तो सफेद पन्ने के उपर, गुड़हल का लाल वालप पत्ता रगड लिया, नीचे हरी पत्तियां रगड लिया, बास की कईन पर लहराते हुए, बिज़ई बिश्वतिरंगा प्यारा जंडा उचा रहे हमारा गाकिक मुलते के, तो जिसके देशभक्ती खुद संदिक थी, आज वो सर्टिफिकेट बाट रहा है, ऐसे दोर में हम बीपी मंडल को याद कर रहे हैं, और इसलिए मैं बीपी मंडल को इस तरह से याद कर रहा हूँ, कि बहुत कोशिश होई इस मुल्क में, इस मुल्क के आईन का विरोध करने के, बहुत नापसंद किया भारत के संविधान को, और पहला संशोधन करवाया दक्षिन भारत के समाजिक न्याय के पुरोधान है, और जिस संविधान संशोधन के तहत, अनुच्छेद 15 में 4 जोडा गया, अनुच्छेद 16 में 4 जोडा गया, वो समाजिक न्याय का पुरोधा, एस मुल्क के सबसे पुरानी कौम, चरवाह समा से आने वाले, ईवी रामा स्वामी नायकर प पढ़ाया था, लेकिन उस सब के बावजूद संविधान तो कबूल ही नहीं हुआ, ऐसलिए आज भी उस विचारधारा के लोगों के सामने सबसे बड़ी चुनावती अगर कोई बन कर खड़ा है, तो वो भारत का संविधान है, ऐसलिए उस भारत के संविधान के खेलाफ स सारा काम हो रहा है, और ऐसे वक्त में आयोजगों को बढ़ाई, कि वो मंडल को याद कर रहे हैं, तो जो काम भारत के संविधान लागू होने के बाद अधूरा रह गया था, उसे पूरा करने के काम का जो आगाज किया था, वो बीपी मंडल ने किया, और मंडल लागू हो आया, क्या लिखा मंडल की कमिशन की रिकमेंडेशन में, 1931 की जनगरना को आधार बनाना पड़ा है, इस मुल्क में जाती जनगरना अगर नहीं होगी, तो इस देश की आबादी को ढंग से हम नहीं पहचान पाएंगे, इसलिए आपने विशय रखा है, जाती जनगरना के स ताकि वैद डेटा मिले और ताकि पता चले किसने किसका हक खाया है, और कौन सदियों सदियों से आरक्षण लेता रहा है, आज रक्षण को गाली, बैसाखी है, भीक है, लेकिन वो काम नहीं हुआ जो बीपी मंडल साब ने कहा, और पूरू के वक्ताओं ने बिलकुल ठीक कहा है कि मंडल अभी लागू भी कहा हुआ, बीपी मंडल को याद करना केवल उस शक्स को याद नहीं करना है, व्यक्ति बहुत पीछे छूट जाता है अगर वो विचारधारा पर न चले, बड़े-बड़े लोगों की सरकारें बनी सरकारें चली गई, मगर विचारधारा पर जो कायम रहा, वो 95-90 साल बाद वो सांस्कृतिक संगठन अपने लोगों को दिल्ली की कुरसी पर बिठा कर कहता है, कि आने वाले वक्त में हम इसे हिंदू राष्ट बनाएंगे और अखंड भारत बनाएंगे, ये है विचारधारा की ताकत, हमारे लोगों ने विचार लड़ना को आधार बनाया, नए NSS-O और तमाम सर्वे का आधार बनाया, कितनी अनुशन शायती मंडल की आप लोगों को पता हो तो मुझे बताईए, इसलिए मैंने कहा कि इलाबाद जो बहुत धेक और क्रांतिकारी जमीन है, कई बार तो संकोच होता है, कि जितनी मेरी उ उम्र है, उतना उम्र संगर्शों में बिता देने वालों लोग सामने खड़े होते हैं, मैं उनके सामने क्या ही बोलूँगा, बहुत बरिश्ट लोग हैं, मैं केवल गुजारिश करने के शकल में अपनी बातचीत कर रहा हूँ, उसमें से केवल एक लागू होई, तरानवे में, वो भी आधी अधोरी, बाद में मंडल पार्टू की तरह, लागू की आरजोन सिंग की समय और जिसका जिक्र भी हम लोग कर रहे थे, बहुत लड़ाईयां लड़ी गए उनको लागू करने के लिए, लेकिन बाकी जो अनुशन सायती उसको क्या वाकरी धंग से OBC आज को भी बताया गया, मेरी चिंता ये है, मैं इस मंज का इस्तेमाल, जिसकी सत्ता है लखनव से दिल्ली तक, उनकी आलोचना करते हुए, बहुत तालियां बजवाने में कर सकता हूँ, लेकिन उसका कोई अर्थ नहीं निकलेगा, जब मेरे लोगों के उपर आत्मा लोकन नहो, ताकि आगे की दिशा न समझ में आये, तो हम किसी का अलोचना करके कभी उनको परास्त नहीं कर सकते, हमें ये सोचना होगा कि चूक कहां हुई हमसे, वो चूक ये हुई, कि मंडल लागू होने के बाद, हमने ही अपने लोगों को ये नहीं बताया, कि उन 40 में है, कि इस देश में सरकारी सिक्षा होगी, जो सिक्षा आप दे रहे हैं, वो पैसा कूडे में जा रहा है, आमूल, चूल, बदलाव, अगर सिक्षा विवस्थाम नहीं हुआ, तो इस देश में समाझी नहीं होगा, ये मंडल कमिशन की रिगमेंडिशन है, हर जिले में स मैं तो कई बार अश्यर चकित होता हूं साथियों कि कोई व्यक्ति कितना दूरदर्शी हो सकता है हमारे आपके गाउं में सब जानते हैं कुछ लोग हैं जिनको मैं इशारे में बात करूंगा कल मेरे पास इलाबाद के एक साथी का फोन आया उन्होंने का कि मुझे आप से शि वन में ब्रामणों का विरोध किया तो बताईए उन्होंने का ने आपकी बात ऐसे लगती है कि हम लोगों ने कुछ किया ही नहीं हमने का बहुत किया है वही तो हम अपने लोगों को समझा रहे हैं कि उन्होंने क्या क्या किया है और वो काम किया जो बीपी मंडल को समझ में गया उन्होंने लिखा कि पिछड़े वर्ग के लोग कुर्मी कोईरी अहिर गड़िया पाल निशार मल्ला कुमार लुहार नाई मोची इन जातियों के लोग पीड़ी दर पीड़ी सिक्षा और चेतना से दूर रहे रखे गए दूर थे नहीं रखे गए और उनके बच्चे ज परिवार आगे बढ़ाएगा और अपना बच्चा नालायक भी हो तो उसे इलहाबाद विश्वद्याले दिल्ले विश्वद्याले भेजेगा पैसा हुआ तो विदेश भेजेगा ये जो कल्चरल है जिमनी है उसको पहचानने का काम किया था बीपी मंडल ने और इसलिए बीपी मंडल ने कहा सरकार की जम्मेदारी है कि पिछड़े वर्क के लोगों के बीच जाकर जागरुपता कारिकम करें कि वो अपने बच्चों को सिक्षा दिलाएं बिना सिक्षा कि ये मुल्क कभी बराबर नहीं हो सकता कहां हमने अपने लोगों को मंडल के बारे में पढ़ने दिया मंडल ने कहा मंडल कमिशन के रिकोर्ट में कि इस देश में बराबरी तब तक नहीं हो सकती और मंडल की सबसे बड़ी कोटेशन मैं याद करता हूँ दक्टर भीम राव अमेटकर का कोटेशन जैसे है न एजूकेट एजीटेट औरगनाईज तो वैसे ही बीपी मंडल का एक कोटेशन है कि समानता केवल समान लोगों के बीच हो सकती है और समान लोगों के बीच कोई भी समानता नहीं हो सकती उसका एक विचार का नाम है उच्च वर्ग की नौकरियों में कितनी तीन से चार परसंट भी नहीं मद्द्वर्ग की नौकरियों में कितनी पांच से छे फीस्दी भी नहीं और ग्रेट डी की नौकरियों में दस परसंट भी नहीं आपादी कितनी है बावन परसंट उनके लोग इस मुल्क को चलाने में क 10% और जमीन का सवाल उठाया बीपी मंडल ने मैं इसलिए बार-बार समाजिक न्याय को मैं आज भी कहता हूँ जैसे एक खास किस्म से इस मुल्क को लेचाने की बात की जा रही है ना मंडल के विरोध में क्या आया जोर से बोलिए मंडल के विरोध में कमंडल आया क्योंकि उनकी हुमत उस समय भी नहीं थी कि सीधे सामने आकर मंडल का विरोध कर सके इसलिए कमंडल ले आये उस कमंडल के रत पर सवार होकर और मैं आप कुछ समसामईक चीज़ें भी यह एक बहुत दिख मंच है, किसी राजनीतिक दल का मंच नहीं है राजनीत को दिशा देने का काम समाज का होता है हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने लोगों को भी थोड़ी संकेतों में इसी बात समझ में आये मैं याद करता हूँ कि मंडल के विरोध में जो कमंडल आया था उसके रत का एक एक पहिया लहलुहान था वो पूरे मुल्क को सामप्रदाइक्ता की आग में जोग देना चाहते थे उन्हें कोई फरक नहीं परता था क्योंकि वो जानते थे कि उस दंगे में उनके लोग नहीं मारे जाएंगे और वो रत जब चला तो उस रत को बिहार की क्रांतिकारी जमीन पर जिस नेता ने रोका आज वो जेल में है उसका गुनाह केवल और केवल इतना है कि उसने उस लुलुहान कमंडल के रत को रोक करके मंडल की लड़ाई को आगे बढ़ाने का काम किया था और उसके बाद चंद दिनों के बाद पुराने वरिष्ट लोग जानते होंगे इसी उत्तर प्रदेश में जब कुछ आतताई हमलावर लोग इस मुल्क में एक इमारत को एक प्रतीक को गिरा करके दंगा कराना चाहते थे तो इसी प्रदेश का एक समाजवादी प्रिष्ट भूमी का जमीनी नेता उसने गोली चलवाई ताकि मुल्क के आईन पर इस मुल्क के अकलियत का भरोसा पायम रहे मंडल की राजनीत ने तो ये दिया था मंडल की राजनीत में सामप्रदाइक्ता को खारिश किया था और आज सामप्रदाइक्ता अपने उफान पर है पहलो खान रखबर से ले करके और सामप्रदाइक्ता की आग में केवल मुसल्मान जलेगा इस ब्रहम को भी निकाल देना चाहिए वो जो रत चला था आयोध्या से उस पर सवार होकर कुछ लोग लखनव और दिल्ले की कुरसियों तक पहुँच गए और उन कुरसियों को अब जिस वाहन पर सवार किया है उसका नाम है बुल्डोजर वो भारत के सम्विधान पर चलाया जा रहा है उस बुल्डोजर के सामने हमारा लड़ाई हमारा संगर सब जमी दोज हो रहा है मुझे आज बीपी मंडल को याद करते हुए जो द्रश नजर आ रहा है कि उस बुल्डोजर को अगर कोई रोक सकता है तो इसके दोनों पहियों के सामने भारत का सम्विधान और मंडल कमिशन ही रोक सकता है वरना और कोई ने रोक सकता है ऐसलिए हम बीपी मंडल को याद करते हुए उस इतिहास से केवल रूबरू करा करके अपने वर्तमान की रास्ते को तलाशना चाहते है चला था नारा और एक लंबी लड़ाई थी बीपी मंडल ने एक सवाल पूछा था कि अगर इस मुल्क में सब बराबर हैं तो जमीन का मालिकाना हग 52% OBC के पास होना चाहिए था इसलिए मैं कह रहा हूँ सामाजिक न्याय का विचार केवल जाती के नाम पर गोलबंदी नहीं है साब सामाजिक न्याय का विचार सामाजिक न्याय आर्थिक न्याय और लेंगिक न्याय तीनों है बिना इन तीनों के कोई भी न्याय संबव नहीं और भारत की कोई संकलपना नहीं संभव है और बीपी मंडल ने चाहे वो भारत का सम्विधान के समय प्रारूप समीती के प्रमुक होने के नाते डॉक्टर अमेटकर के सपनों का भारत हो या बीपी मंडल ने मंडल कमिशन के रिपोर्ट बनाते समझे सपनों के भारत को देखा था, उन दोनों की बुनियाद में ये था, इसलिए उन्होंने कहा, लेंड रिफॉर्म इस देश में होना चाहिए, भूमी सुधार, भूमी है ही नहीं लोगों के पास, और इसलिए इतनी वित्ती निगमों के स्थापना होन नहीं, यानि एक मुकमल दस्तावेज है मंडल कमिशन, जो इस मुल्क को बदल कर रख सकता है, इसलिए मंडल के विरोध में कमंडल आया, क्योंकि अगर मंडल लागू हो जाता, तो इस मुल्क में वाकई 90% वंचिस शोशित की एका बन गई होती, और जो भी थोड़ी बहु जो इसलिए उन लोगों के सामने, और इसलिए बिंदेशुरी प्रसाद मंडल ने गाउं गाउं का सर्वे कराया, कुश्चनायर बनाया, और उस रिपोर्ट को घर घर पढ़िये, क्रांती इसलिए नहीं रुकी है कि कुछ क्रांतिकारियों की तादात कम थी, हमारे लोगों का नायक 1857 का कोई सिपाही नहीं, आदिवासी इलाकों में तीर और कमान लेकर दिखूँओं के खिलाप इंकलाब करने वाला बिरसा मुंडा सिदू कानू और किलका माजी होते, ये इतिहास के साथ दगाबाजी और इसका सबसे अधक खाम्याजा अन्य पिछड़े वर्प क केवल और केवल जाती के आदार पर हो सकता है, और 3743 जातियां जो हाथ से श्रम करके इस दुनिया को रहने लायक बनाई, उन सब को एक करके पहचान दी, ओबी से यानि अन्य पिछड़ा वर्ग, इतना बड़ा काम करने वाले मसीहा का नाम है, बीपी मंडल, और इसलिए व सामने क्रीमी लेयर आ गया, इस मुल्क में जो सदियों से क्रीम खाता रहा, आज तक उन में कोई क्रीमी लेयर नहीं बनी, और जो पहली बार मुक्तारा में आ रहा था, उसमें गैर समधानिक तरीके से क्रीमी लेयर लागू करके, आपके समाज के सक्षम लोगों को उस कि तरफ कम देखते हैं ऐसलिए ज्यादा बड़ा संकट OBC के सामने आ गया और क्रिमी लेयर इसलिए सबसे बड़ी चुनोती है और जाती जंगरना अगर हो जाए उस जाती जंगरना से यह पता चल जाएगा जो मंडल की संकल्पना का भारत था आज भी बेड़ बकरी पेड़ पोधा नदी नाले सब गिल लिया है बगर दो ही लोगों की जाती नहीं पता है एक तो समणों की और दूसरा OBC की क्योंकि एससी और अश्टी की जंगरना तो होती है उनको उनका आबादी के मुताबिक रिजर्विशन मिला लेकिन एक बात बत तो कुछ लोगों ने कहा कि हम अब जंगरना में जाती नहीं किनेंगे क्योंकि हमें जातिवात को खत्म करना है नादान लोग ये बात नहीं समझे कि आने वाली पीडियां तुमसे पूछेंगी कि क्या तुम्हें इस मुल्क में सांप्रदैक्ता को नहीं खत्म करना था जो दंगा करके सत्ता पाने वाले लोग राजनीत की मुक्यधारा में आना शुरू हो गए 1980 के बाद के सारे दंगे सामप्रदैक्ता के है और इसलिए मेरी चुनोती ये है कि अगर जाती जनगर्णा उस समय हो जाती तो ये पता चल जाता कि केसने पीड़ी दरपीड़ी कितना कबजा किया है मेरे पास एक आकड़ा है मैं उससे बस आज की बाद बताता हूँ और बार बार ये जाती जनगर्णा को टाला गया गिनेंगे नहीं हम जातिया और दो ही लोगों की नहीं गिनेंगे OBC की और समणो की आज कुछ लोग आपसे कहने आएंगे कि OBC की जनगर्णा करानी है उनसे सजग रहिएगा उनसे कहिए कि एक काम करो SC, ST और बाकी लोगों की होती है तुम OBC की जनगर्णा मत कराओ केवल इस देश में सवर्णों की जाती जनगर्णा करालो तब भी हमारा काम चल जाएगा इसलिए जनगर्णा के वो खिलाप हो जब तब उनकी संक्या नहीं किनी जाएगी कि कैसे 3% लोगों ने आज अभी इस मुल्क के 77% संसाधनों पर सत्ता पर कबजा किया हुआ है ये भेद न खुल जाए इसलिए जनगर्णा का विरोध करते हैं वो और जुड़ीशरी रिटायर्ट जैस्सी साब बैठे हुए है ऐसे लोग जब मंच पर बैठ जाते हैं तो थोड़े हिम्मत और बढ़ जाती है कि जब ऐसे लोग भी मुखर होकर के लड़ रहा है कम से कम ऐसे न्याय पालिका के जजों के आस पास तो हम नहीं है कि जो आज मंदिर का फैसला सुनाया और कर राजसभा की सफत ले ले आइसा भी इस देश में हो रहा है और न्याय पालिका के बहुत वरिश्ट लोग है मैं तो आज भी पूर्खों के याद करते हुए महसूस करता हूँ मैं दिल्ली पिशुद्याले का एक टेंपरेरी प्रोफेसर हूँ भाई देखिए बारह साल से अभी ये डॉप पर पढ़ा रहा हूँ परमानिन नहीं करा लेकिन उसकी चिंता नहीं और मुझे ये समझ में आया कि वो डिगरियां बहुत पीछे छूड़ जाती जैसे ही मैंने अपनी जड़ों को पहचानना सुरू किया ऐसे अंगिनत लोगों से एक रिष्टा बन गया जिनसे हिम्मत लेकर लोटता हूँ कि डरने की जरुवत नहीं है गाउं गाउं में मंडल और लोहिया के वारिस बैठे हुए और इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ बहुत सारे सेक्षक लोग मिलते हैं वकील साब लोग मिलते हैं आज तो बहुत सारे लोग अपने ड्रेस में भी आये हुए जिस दिन वंचिश शोशित 90% लोगों के बीच के सेक्षक समुदाय और वकील समुदाय ताकतवर होकर के पूरी तरह खड़े हो जाएं एस मुल्क में कभी किसी वंचिश शोशित के साथ कोई शोशन नहीं कर सकते तो ये बदलाओ की लहर है जो देख रही है और इसलिए मंडल के विरोध में नियाई पालिका का शड़यंत रचा गया और सुपर स्पेशियल जोन बना करके एजुकेशन को आरक्षन से बाहर रखा गया तब जो है अरजुन सिंग के समय वो लड़ाई लड़के दूसरा सिक्षा में रिजर्विशन आया 2006 में के आकड़े नजर आये देश के 45 के इंद्रे विश्व विद्यालियों में 2019 तक इस मुल्क के 52% OBC आबादी के प्रोफेसरों की संक्याती शून यह कैसा भारत था और किसका भारत है 2019 तक इस मुल्क के असोसियेट प्रोफेसर के 97% पोश्ट केवल 3% लोगों की आबादी के लोगों के पास है इसलिए जाती जनगर्णा नहीं कराई जा रही है यह जो अवैद कपजा है यह खुल कर सामने आग जाएगा तो गाओं गाओं से लोग बल्ली सिंग चीमा ने कविता लिखे थी ले मशालें चल पड़े हैं लोग मेरे गाओं के अब अंधेरा जीत लेंगे लोग मेरे गाओं के जिस दन मंडल की यह लड़ाई गाओं में पहुँच गई और लोग यही सवाल केवल पूछने लगे कि 2022 में संसद में जब एक हमारे संसद ने पूछा कि देश के विश्वद्यालियों में कितने लोग कुलपती हैं एक हजार पाँच में पाँच से तीन परसेंट भी 90 परसेंट आबादी वाले स्थी अश्टी ओबीसी के लोग कुलपती नहीं हैं फिर यह किसके विश्वद्याले बने हैं जज किन के घरों के थे परिवारवाद का असली अगर कोई सबूत अगर देखना है तो सबसे अच्छा उदाहरण नियाई पालिका हो सकता है उससे बड़ा उदाहरण तो परिवारवाद का कोई नहीं पीडी दर पीडी अगले दो से तीन चीफ जेश्टेस आफ इंडिया जो बनने वाले हैं उन सब के जो पूरवज थे वो सब उस बड़ी पोश्ट पे रह चुके हैं एसलिये नियाई पालिका में कोई आरक्षण नहीं तो जो लड़ाई मंडल की थी भूमी सुधार की थी सिक्षा सुधार की थी प्रमोशन में रिजर्वेशन की थी वो लड़ाई अधूरी रह गई वो लड़ाई नहीं होती तो उत्तर भारत में सामाजिक न्याय के कम से कम नाम लेवा ही सही पिछले तीस सालों में सरकारे नहीं बनती और इस मंच से मैं याद करना चाहता हूँ अपने वरासत को उस वरासत को जिसमें OBC के उपर यारोप लगाया जाता है कि OBC के लोगों ने कभी कोई अंदोलर ही नहीं किया OBC समाज सोया हुआ है चुटकुला बनायाता है OBC ऐसा सोया हुआ शेर है कि यहां से जगाओ तो उधर जाकर सोजाएगा सच बात है जिसकी आबादी ज़्यादा हो जिसकी जिम्मेदारी जदा हो उससे शिकायत भी जादा होती है उस शिकायत को कबूल करते हुए भी मैं दोनों लोगों के सामने एक बात रखना हूँ कि हमें पढ़ने ही नहीं दिया गया कि OBC समाज के भीतर अंदोलन कारी चेतना क्या थी महिंदे साहित का विद्यारती हो और तधागत बुद्ध के बाद उस पूरे चारवाक लुकायत दर्शन और नास्तिक अनिश्वरवादी दर्शन में निर्गुण पंत का वो अंदोलन नजर आता है जिसमें कवीर, रैदास, पल्टू, दादू, भीका, बुले, शाह, बाबा, फरीद नजर आते हैं जो इस सारे कामगार जातियों के थे और उस विरासत को नारायन गुरु बस्वन्ना चोखा मिला और उनसे होते हुए महराष्ट और दक्षर भारत की जमीन पर क्रांती जोती जोती राफ फूले, सावित्रिबाई फूले और पेरियार और उसके बाद उत्तर भारत तक आते आते, छत्रपति शाहुजी महराज और उन सब से होते हुए डक्टर रामन और नहिया और मंडल की लड़ाई आती है उन सब में 1930 में बना एक संगटन OBC का बिहार में त्रिवडी संग वो सारे OBC के लोग थे जो नबे परसंट लोगों की लड़ाई लड़ने की बात कही ये जूट बोला जाता है कि OBC का कोई सांस्कृति का अंदोलन नहीं था उसके बाद उसी बिहार से उत्तर प्रदेश का एक रिष्टा बनता है जब इसी महामना राम सुरुफ वर्मा ने अपने अरजक संग को स्थापित किया जितने नबे परसंट लोग हैं वो अरजन करके अरजित करके खाते हैं दस परसंट लोग हैं जो अनरजिक हैं अरजिकों का शोशन करके खाते हैं और जब उस लड़ाई को एक किया तो दोनों ने मिला कर त्रिवेडी संग अरजिक संग से लेकर कि समाजबादी आंदोलनों करांतिकारी आंदोलनों का एक पूरा इतिहास बनता है जिस इतिहास का नारा था दो बातें हैं मोटी मोटी हमें चाहिए इज्जत रोटी मिटे गरीबी और अमीरी मिटे चाकरी और मजबूरी पुनर जनम और भाग्यवाद इनसे निकला ब्रह्मनवाद अरे ये पचास साल असी साल पहले की लड़ाई हमारी है हमने पहचाना ही नहीं उसे कैसे डॉक्टर लोहिया ने ये नारा दिया था संसोपा ने बांधी गांठ पिछड़ा पावे सौमे साथ और उस डॉक्टर लोहिया से भी जगडा किया था भाई और हम तो उस विरासत के लोग है अब मैं उस शिकायत वाली जगए पर आ रहा हूँ तदागत बुद्ध से किसी ने पूछा कि आप अपने आने वाले लोगों के लिए क्या पैगाम दे कर जाएंगे अपका संदेश क्या है उन्होंने का एक ही संदेश है किसे किताब में लिखा हो तो सच मत मान लेना कुछ लोग कहते हों तो सच मत मान लेना बहुत सारे लोग कहते हो तो भी सच मत मान लेना जो तुमें सच लगे उसे ही सच मानना अप दीपो भाव वही संदेशन का था और आलोचना का इतिहास तो हमारा समाजवादी और समाजिक न्याए अमिटकरवादी आंदोलन का पहले से डक्टर लोहिया से सवाल पूछा था दिल्ली के कॉंस्टिटिउशन क्लब में रामसरू अर्मा, जगदेव बाबू और तमाम समाजवादी लोगों ने आप कहते तो हैं कि पिछड़ा पावे सव में साथ आप तिकट क्यों नहीं साथ पिछड़ा लोगों को देते ये डक्टर लोहिया से पूछा था उस डक्टर लोहिया से जैसने सदन में खड़े होकर नहरू के सामने ये कहा था गरीब देश का अमीर प्रधान मंतरी एक दिन में पचीस हजार रुपए अपने उपर खर्च करता है इस मुल्क में सबसे अमीर उसे गरीब के बीच एक और दस के बीच का खाई नहीं होनी चाहिए एस मुल्क में समता संपनता सहस्तित्व के लड़ाई समाजवाद के डॉक्टर लौहिंग ने लड़ी और उस डॉक्टर लौहिंग ने जो क्रांती सब्काध की बात की थी उनकी विरासत के लोगों ने 19 सबाल पूछा कि सौ में 60 टिकत क्यों नहीं दिया भाई और उसके पास समाजबात के एक नई धारा और उस नारे को आगे बढ़ाया कि सव में नबे शोशत हैं शोशतों ने ललका रहा है धन धर्ती और राजपाट में नबे भाग हमारा है बीपी मंडल उस नबे भाग की लड़ाई लड़ने का काम कर रहे है और यहीं से आगे की दिशा है यहीं से जाती जंगरना की अंदोलन और प्रमोशन में रिजर्वेशन ये दोनों बहुत छोटे विश हैं लड़ाई तो बहुत बड़ी है और उस लड़ाई में वो जो अर्जक संग और त्रिवडी संग का नारा कि पुनरजनम और भाग्यवाद इन से निकला ब्रह्मणवाद ब्रह्मणवाद की क्या पहचान गिटपिट बोले करे नकाम मानववाद की क्या पहचान ब्रह्मणभंगी एक समान जिसमें समता की चाह नहीं वह बढ़िया इंसान नहीं समता बिना समाज नहीं बिन समाज जनराज नहीं जो जमीन को जोते बोए वो जमीन का मालिक होए राश्ट पती हो या भंगी की संतान सबको सिक्षा एक समान सबको सिक्षा सबको काम वरना होगी नीद हराम सिक्षा पर जो खर्चा हो बजट का दस्वा हिस्सा हो सबको सिक्ष तो एकाद देन सके जो, वो सरकार निकम्मी है, और जो सरकार निकम्मी है, वो सरकार, हमारे विरासत, वँचिस शोषित कमेरा लोगों के विरासत है, उत्तर प्रदेस अंदोलनों की जमीन है, चौदरी छोटू राम के कमेरा शब्द को आगे बढ़ा कर बाबु जग्देव प्रसाद के श्रम जीवी शब्द को आगे बढ़ा कर यही सोनेलाल पठेल ने नारा दिया कमेरा का और चौदरी छोटू राम के लड़ाई को आगे बढ़ाया कि ये जंग कमेरा बनाम लुटेरा की है 90% लोग जो श्रम जीवी है वो कमेरा है 10% लुटेरा है आज हम कहां खड़े हैं 90% लोग घुलाम बने हैं और लखनवु से दिलने तक की सत्ता पर उन 10% लोगों का कबजा हो गया है उस परिस्ति में बीपी मंडल को याद कर रहे हैं ये चुनावती है हमारे सामने और यसलिए मैं आखरी में याद दिलाना चाहता हूँ अब इसी समाज के लोगों आजकल एक बहस चलाई जा रही है कुछ लोग जो रेडिकल अमबेट कराइड बनते हैं वो कहते हैं कि सब शूद्र है और ठीक बात है लेकिन कौन से वाले शूद्र मैं सवाल पूछता हूँ एक नया विमर्ष इलहबाद की बौदिख जमीन पर आपके सामने प्रस्तूत कर रहा हूँ वो नया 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 पुराना है जोतिराओ गोविंदराओ फूले ने गुलाम गिरी में लेखा कि इस देश में जो श्रम करने वाली जातियां थी वो तो इस मुल्क की शाशक थी और खेट से बना एक ख्षत्रप ख्षत्रप से बना एक ख्षत्री और उन्होंने कहा कि वो एक कौम जिसके बीच से राजा पैदा हुए तथा गदबुद्ध के विचारों को पूरी दुनिया में फैलाने वाले राजा समराट अशोक किस जाती के थे मौरे सामराज किसका था पाल प्रतिहार गुरजर वंश किसका था देवगिरी का वंश किसका था और दलित और आदिवासी जातियों में चलिए गुंडवाना लैंड और भील वाड़ा किसका था इस बात को पहचानने वाले दो लोगों ने डक्टर अंबेटकर और उनके गुरु जोतिबा फूले ने ये बात कही कि जो बाहर से आए वोलगा पार से उन्होंने इस देश में जो जंग लड़ी इस देश के मोलनेवासियों के साथ जो जुक कर समझोता कर दिये उन्हों उन्होंने राजचत्री बना दिया और जो तन कर खड़े रहे उनको शुद्र बनाया यानि ओबी सी शुद्र नहीं था उसे जबरदस्ती बनबे उस्ता में डाला गया है इसलिए हम उसका विरोध करते हैं और इस बात को पढ़ना है तो जोतिबा फूले की घुलाम गिरी पढ़ें और डॉक्टर अंबेटकर की किताब हू एर शुद्रा शुद्र कौन है पढ़ें और इसलिए डॉक्टर अंबेटकर ने वो नारा दिया था जाओ इस देश की दिवारों और अपने घरों की दिवारों पर लिख देओ कि तुम इस देश के शाशक हो आपको घुलाम बनाया गया और ये मेरा स्पष्ट विचार है 36 गड में गया था दिवासियों के बीच आज कुछ लोग लडाने पर तयार है OBC को OBC से लडाएंगे दलित को दलित से लडा रहे हैं और हमारे लोगों को ही भटका रहे हैं कि आरक्षण की सारी मलाई तो फला ने खाली मैं एक TV डिवेट में बैठा था सारे वही लोग थे मुखस से जाये तो मड़ा बाहुर नाम छत्रिया मैं व्यंग में यह बात बोलता हूँ आज कल UAP और बुल्डोजर सब साथ में चल रहा है हम लोग नेता नहीं है इसलिए EDCBI नहीं आएगी लेकिन जेल में डाला जा रहा है मैं याद करता हूँ इस मंच से मेरा दोस्त उमर खालिद किस जुर्म की सजा में आज जेल में है मेरे प्रोफेसर हैनी बाबू OBC समाज के वहाँ पर केरल के और प्रोफेसर आनल तेल तुमडे गौतम नौलका बरबर राओ जाने कितने लोग जो वन्चितों शोष्टों की लडाई लड़ रहे है वो जेल में हैं और बिलकिस बानों के बलातकारी बेल पा करके माला से स्वागत पा रहे हैं और इससलिए मैं वो बात याद कर रहा हूं कि सारे लोग बैठ करके कह रहे थे जाती जंगरना होगी तो लोग आरक्षण मांगने लगेंगे ये 10% सुदामा आरक्षण किसने मांगा था भाई EWS आरक्षण के लिए इस देश में कोई अंदोलन हुआ क्या ये आज भी संगियों के आका है गोलवलकर उनकी किताब है The Bunch of Thought उसमें लिखा है कि आरक्षण जाती के आधार पर नहीं आर्थिक आधार पर होना चाहिए ये जो निजाम बैठा है ये अपने गुरु गोलवलकर के विशार पर चल रहा है और हमारे अपने लोग बिरसा, फूले, अमबिटकर, पेरियार को भूल गए इसलिए आज विपक्ष में बैठे हैं और इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ जब उस पर उन्होंने कहा कि जात जंगरना हो जाएगी तो आपका तो भेद खुल जाएगा आपके नाम में यादो लेगा है और लोग जान जाएगे कि OBC का सबसे अदा मलाई तो यादो ने खाई है तो आप जात जंगरना का क्यों समर्थन कर रहे है मैंने उन सारे लोगों को यही पलट के कहा कि इस जात जंगरना से अगर सबसे अदा नुकसान यादो का है तो एक यादो क्यों कह रहेगी जाद जनगड़ना हो नुकसान मेरा है मैं समर्थन कर रहा हूँ तुम्हारा कोई नुकसान नहीं तो तुम विरोथ कर क्यो और रहे हो और जाद जनगड़ना के विरोध में अब तक जितने लेक लिखे गए हैं वो सारे के सारे लेक केवल समवडों के लिखे गए आप से कोई मतलब नहीं तो आप क्यों विरोत कर रहे हैं इसलिए जाजंगरणा नहीं होने दी जा रही है इसलिए आपके प्रमोशन में रिजर्विशन और किस चीज़ में आप रिजर्विशन लेंगे वो बेच रहे हैं भारत को मैं चैन से कैसे सोजाओं साउगंद मुझे इस मिटी की मैं देश नहीं बिकने दूँगा मुख्यमंत्री रहा वो शक्स तो उसे जाती नहीं नजर आई 14 में जब प्रधान मंत्री बनने आया तो कहा मैं OBC मां का बेटा हूँ वो ऐसे ही फेक OBC वो है जैसे उसे चाय बेचते कभी किसी नहीं देखा फिर भी वो उसको बेच ले गए जिसे चाय बेचते किसी नहीं देखा जो साउगंद लेके आया था कि भारत नहीं बिगने दूँगा उसने इस देश की सरकारी नौकरी, सरकारी सिक्षा, सरकारी संपत्ती, सरकारी जमीन, सब कुछ अपने दोस्तों अम्माने अडाने के हातों बेच दिया है अब आप कारक्षन और प्रमोशन में रिजर्विशन आप लेंगे कहाँ उसका कोई दोश नहीं है वो बोल चुका है, मेरा क्या है जी, मैं तो फकीर आज में हूँ जोला लेके चल दूँगा हमारा आप का क्या होगा मंडल की लड़ाई, अब और गहरी हो गई है अगर आज हम चूके, हम नहीं लड़ पाएंगे साब, क्योंकि हम लड़ने लायक नहीं बचेंगे हमें आपस में बांट दिया गया, हमें अपना इतिहास भुला दिया गया कि जब बिहार में करपूरी ठाकूर, एक नई समाज का व्यक्ति जब मुख्यमंत्री बना उत्तर प्रदेश में, राम, राम नरेश यादो जी, मुख्यमंत्री थे दिल्ली से किसने नारा बनाया, कि दिल्ली से चमड़ा भेजा संदेश बार बनावें करपूरी और भईश चनावें राम नरेश ये किसने नारा बनाया था, मेरा सवाल है वो हमें जातिवादी कहते हैं कि हम जाति के नाम पर बराबरी की बात करते हैं हमें कहते हैं हम जाती को बढ़ा रहे हैं कैसे नारा लगाया था आरक्षण कहां से आई और कर पूरी ठाकुर की मा और बहन को गालियां दी गई अरे बाकी छोड़िये जगदेव बाबो को कैसे मारा गया और तो और वशनात प्रताब सिंग जब क्रांती करने निकले तो यही राजा मांडा राजा नहीं फकीर है देश की तकदीर है और मंडल लागो कर दिया तो नारा बदल गया राजा नहीं रंक है देश का कलंक है यह कौन सा देश है भाई लोग कहते हैं कि जिस दिन कोई मरे उस दिन उसकी आलोचना मत करो विशुनात प्रताब सिंग जिस दिन म सनातनी कहते हो और इसलिए मैं यहां मंडल को याद करते हुए आपके कड़वे इतिहास को याद कर रहा हूं भूल गए वो लोग जिने उत्तर प्रदेश में सरकार बनी सरकार चली गई तब उन्हें याद आया जब गंगा जल से घर जुलवाया जा रहा है तो मीडिया में आ अभी सी हूं जातिवाद कैसे किया जाता है यह दलित पिछड़े आदिवासी तो करी नहीं सकते एक मठा दीश जब मुक्हमंत्री बन जाए तो पूरे प्रदेश को कैसे एक जाति में बदल देता है और जातिवादी तो वो हैं कोई मीडिया कभी नहीं लिखेगी कि सब ए लोग जानते हैं अहिर गणरिया कुर्मी चोर धर सारे का टंगरी तोर किसने नारा बनाया था अहिर गणरिया कुर्मी हिंदू नहीं थे क्या बोड़ जात बतियूला से यह छोड़ जात लतियूला से यह हमने नारा बनाया था जाति देख करके इस देश में बटवारा किस ने किया और आज हिंदू बनाते हो 80% हिंदूओं एक हो जाओ 20% मुसल्मानों से खत्रा है बताओ राश्ट्रपती से बड़ी कोई पोश्ट नहीं होती और दलित राश्ट्रपती बना तो मंदिर में क्यों नहीं घुसने दिया अगर वो भी हिंदू था तो और एक महिला आद करके बताया कि 75 साल बाद इस देश में पहली बार हमने एक महिला आदिवासी को राश्पती बनाया है और जाकर के चार ऐसे लोग जिनकी कोई दिगरी नहीं है दो ही चीज है फूला हुआ पेट और लंबी शिखा वो मंत्र पढ़ करके उनको पवित्र कर रहे हैं वो कौन स मैं चाते थे वो सपने को मरता हुआ अपने सामने छोड़ दिया है हम बन रहे हं हिंदो साफ क्योंकि हमने मंडल की लड़ाई को छोड़ दिया है और इसलिए वो पूरी विभाजन की रेखा हमारे बीच में बन गई है और विभाजन की रेखा को अगर मिठाना है अरे आप को तो सरकार भी मिली बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं कि राजनीत के बिना कोई परिवर्ता नहीं होता मैं भी मानता हूं लालू प्रसाथ जब बने तो चरवाहा बिद्याले बना पर पूरी ठाकुर बने तो बहुत बिहार का मंत्री मंदल बदल गया बहुत सारे ऐसे अरे डक्टर वसूल हसन वो एक किस्सा सुनाते थे और वो किस्सा एक साइटकार ने लिखा भी है कि जब पाकिस्तान बन रहा था तो जाकर उनसे पूछा कि अमा आप तो सबको पाकिस्तान भेजा जा रहा है आपका करी हो उन्होंने का आज तक तो हम गाजीपूर के आगे बढ़े नहीं पाकिस्तान क्या खाग जाएंगे इसे मिट्टी में पैदा हुए दफ नहीं हो जाएंगे न बुलाए किसी के आये थे न निकाले किसी के जाएंगे तो बांटने की लड़ाई है आप कहेंगे रोजगार वो कहेंगे राम मंदिर आप कहेंगे स्वास्त वो कहेंगे तीन सो सत्तर आप कहेंगे बेरोजगारी 45 साल में जादा वो कहेंगे मंदिर मस्जित के नीचे से खोजो मंदिर निकलेगा और ऐसे दोर में मंडल की लड़ाई कैसे लड़ी जाए ये मेरे सामने एक चुनावती है सातियों जाते जाते मुझे एक दिशा नजर आती है वही अपील और वही गुजारिश करके जा रहा हूं मेरे सामने ये दिशा नजर आती है मैं जिस बिरादरी से आता हूँ उस बिरादरी के तो पत्रिकाएं निकलती हैं मजबूत लोग हैं सत्ता में रहें उत्तर प्रदेश बिहार बहुत जगह पर रहें उनके पैसे वाले भी लोग रहें संख्या में जादा थे 1924 में बनी अख 225 में एक संगठन बना और आज मुल्क पर हुक्म रानी कर रहा है और हमारे लोग कहां चले गए ताकतवर जातियों ने अपने संगठन बना लिए ये मेरी आलोचना है आहिर महासबा यादो महासबा कुर्मे महासबा कोईरी महासबा बन गई साहब हलवाई महासबा और बेटा ये समाजिक नया कभी नहीं हो सकता डक्टर लोहिया के वरासत के लोगों ने गलती की हो या आज समाजिक नया के नाम पर जो जाती के नाम पर पार्टियां बनी है वो गलतियां कर रही है लेकिन हम उनके अलोचना नहीं कर सकते हम ताकतवर थे तो हमारी जम्मधारी ज़ादा थी हमने अपनी जिम्हदारी नहीं निभाई और OBC की 373 जातियां साब वो कुछ तो इतनी संख्या में कम है कि उनकी लड़ाई लड़ने वाला कोई नहीं है उनकी एकता कैसे बनेगी और हम एक कदम पीछे अटना नहीं चाहते हमने अपनी नाक लंबी कर दी और दिल छोटा कर लिया इसलिए हम टुकडों में बढ़ते चले गए और अचानक कोई बहरूपिया आकर के आपका वोट ले गया आज 500 रूपिया और 5 किलो अनाज पर ले गया है अगले चुनाव में 1000 रूपिया और 10 किलो अनाज देगा फिर इवियम हैक करेगा फिर बोटर लिष्टे नाम हटाएगा फिर दंगा करवाएगा हमारे आपके पास उसे रोकने के लिए क्या ताकत है हम केवल शिकायत करते रहेंगे कि सिश्टम बहुत करप्ट है खुले आम कर रहें साब बुल्डोजे चला दिया घर पर हिसे लहाबाद में वो लड़की जो पढ़ती थी दिल्ली में उसके पिता के नाम पर घर भी नहीं था घर गिरा दिया क्या इस देश के भुजन समाज के लोग मुसलमानों को मारे जाने के समय सामने खड़े हुए क्या अगर आपके सामने आपकी कमजोर जाती है और आज तो उत्तर प्रदेश के लोगों आप हमसे बेतर जानते हो थाने में किसके लोग जेल में जा रहे है कौन सुनवाई हो रही है और बारी बारी मारे जा रहे है मंडल की लड़ाई कहां चली गई है इसलिए मेरी गुजारिश है इन हुक्मरानों को जो आज विपक्ष में बैठे संकेत केवल कर रहा हूँ याद करो रत यात्रा को रोकने और आत्ताईयों पर गोली चलाने वाली विरासत तुमारी है दंगाई वक्त में सामने खड़े हो जाओ और कहो कि उत्तर प्रदेश के SC, ST, OBC हमारे हैं और हम चलेंगे पूरे प्रदेश में आप रत यात्रा करते हैं आप पैदल यात्रा करो कि जाती जनगर्ना कराओ वरना हम अंदोलन करेंगे और आप अगर सरकार में न आ जाओ तो कहो आपके पास कुरा मैदान खा लिए आप एक हाथ में जै भीम, जै मंडल, अम्बेटकर और लोहिया और दूसरे में परशुराम का फरसा माफ कीजिए वैचारिधारा से समझोता आपको कभी सत्ता तक नहीं पहुँचाएं अरे मैं कह रहा हूँ चलो राजनीती की मजबूरी थी तो फरसा वालों ने कितरा वोट दिया ये तो पता करो CSDS का आकड़ा बता रहा है 90% ब्रामण और 92% छत्रियों ने केवल और केवल एक पार्टी को वोट दिया है और आपके लोगों तो वोट नहीं मिला आओ वापस लोटो जार और दिल्ली में 52% आरक्षण दे देंगे देखो आप सरकार में आ जाओ तो को अरे आप 52% आरक्षण देने के गोशना करो न भाई जार खंड के मुख्यमंत्री की सदसिता चली गई एक भी ढंका काम नहीं उस तरह से कर पाए बहुत किया मैं कह रहा हूँ उनको मौका मिला तो वो मंदिर भी बनवाए उनको मौका मिला 370 भी अटाए आपने भी अच्छे काम किये मैं वो शक्स नहीं हूँ कि पिछले 30 साल में मंदल की लड़ाई ने उत्तर प्रदेश और बिहार की सत्ता में कुछ नहीं दिया ऐसा बिलकुल नहीं जब लखनवू से नोइडा जाता हूँ तो हर सामन्तवाद पुझीवाद की छाती पर चड़कर बिरसा फूले अंबिटकोर पेरियार की मूर्तियां जब खड़ी दिखती है तो मुझे आत्मिश्वास मिलता है ये काम किया था उन्होंने उतनी बड़ी मूर्ति बनवाने वाले लोगों को अपमान नहीं जलना पड़ा और हमारे लोगों को अपमानित कर दिया साब आपने सड़क बनाई आपने पार्क बनाया आपने बहुत विकास किया उसका लाब लेने वालों ने ही आपको टोटी चोर बना दिया या लोचना है मेरी और मैं केवल या लोचना इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अब मंडल के दिवस पर मंडल के लिए एक ट्वीट नहीं साब उत्तरप्रदेश आंदोलन की जमीन है सड़क पर उतरिये और दो तीन बात करिये मंडल की 40 अंशन साएं हम लागू कराएंगे जाती जनगरना हम कराएंगे 52 परसेंट लोगों को आरक्षण दिया था आपके पुरकों ने राम नरेश यादो हो चाहे मुलायम सिंग यादो हो दोनों ने आरक्षण दिया था और बिहार में करपूरी ठाकूर से लेकर के बात के लोगों ने आरक्षण दिया तो कहां गए वो लालू और कहां गए वो मुलायम जन्हों ने याद किया था लालू प्रसाद का तेली महासभा का एक भाषण मुझे याद आता है उन्होंने ऐसा सांसत चुन दिया है कि आप जाके कहते रहे हैं कि हमारा वो किला था आप सोचेंगे नहीं ठेहर करके कि आपके साथ क्या हो रहा है आप कब सोचेंगे कि आपके उस आजमगड की सरजमी पर एक जमाने में कमनिश्ट आंदोलन चलाता एक जमाने में समाजबाद का अंदोलन चलाता आईए लुहिया को ही याद करें अगर अच्छे लोग राजनीत में नहीं आते तो बुरे लोगों की राजनीत की शिकार होते हैं अगर सड़कें खामोश हो जाएं तो संसत आवारा हो जाती है जिन्दा कौमें पांस साल इंतजार नहीं करती है और उस समाजबादी अंदोलन का नारा था मुझसे लोग कहते हैं तुम कैसे बोल लेते हो यहीं बात अपनी खतम करूँगा आप लोग हिम्मत देते हैं तो हम बोलते हैं मगर हमें नहीं पता कि हम कितने दिन बोल पाएंगे सच बात ये है मैंने मुझसे लोगों ने कहा कि आप बहुत अच्छा बोलते हैं मैंने कहा नहीं साब जैस बात को बोलने में लोग सकुच रहे हैं डर रहे हम बस वही बोल देते हैं और मेरे जैसे लाखों लोग इस देश में हमसे अच्छा लड़ाई हमसे बहतर लड़ाई लड़ रहे हैं लेकिन हम सब बिखरे हुए हम जैसे दिन एक हो जाएं और एक होने के लिए मैंने वो सूत्र दिया था जैसे आदिवासी इलाके में गया और आदिवासियों ने मुझ करते हैं और कुछ लोग अभी आये हैं वो कहते हैं कि तुम हिंदू हो हम कह रहे हैं कि वर्ण ब्यवस्ता में हम तुम्हारे नहीं आते क्योंकि हम आदिवासी हैं हम कोई हिंदू नहीं हैं वहां से मुझे एक सूत्र मिला जिसे मैंने अमबिटकर और फूले से जोड़ा तो यह समझ में आया कि इस मुल्क की 52% अबादी जो अब तकरीबन 60% होगी वो OBC जातियां वर्ण ब्यवस्ता के फ्रेम में तो फिट ही नहीं हैं क्योंकि उन जातियों के पास हर तरह का काम करने वाले लोग थ होते हैं और खुद को अच्छा लगता है मैं भी अच्छे अच्छे भाशन देला रहा हूं मैं अपने गाउं में जाता हूं तो मुझे अफसोस होता है कि OBC के बीच जो रिष्टा नहीं है वो क्यों नहीं मगर खुशी होती है कि मेरी पीड़ी और मेरे आगे की पीड़ी क नौजवानों ने जो काम किया था अब रिष्टा बन रहा है अमबेटकर की जैनती OBC भी मना रहा है और इसलिए मैं कहा रहा हूं OBC को वन ब्यवस्था में फिट किया गया जब हम वन ब्यवस्था को खारिच करते हैं तो जबर्दस्ति किसी को शूद्र क्यों बनाना मैं फ आईये कोई भी एक शब्द चुलने 90% की एका बनाए जिन जातियों की संख्या जादा है हो सकता है वो जातियां मजबूती से अपने को बचा ले जिनकी कम है वो क्या मारे जाएंगे जिनकी संख्या जादा है उनके जिम्में जादा है आइये OBC समाज के ताकतवर लोगों कर्म कांड के विरोध में, वो सिव चर्चा वाली बात यहीं खतम कर दूँगा, हमारे गाउं में गए, आज से 15 साल पहले, 15 लोग सरकारी नौकरी में थे, ज़्यादा तरोबी सी हैं, 15 साल पहले 15 लोग सरकारी नौकरी में थे, और कामण धोने कोई नहीं जाता था, इस बार 15 साल बात, जीरो लोग सरकारी नौकरी में हैं, और 15 लोग कामण धोने गए, ये बदलाव आ गया है, मुझे चिंता है, मुझे चिंता है कि वो देश लूट कर अपने बच्चों के लिए, नई सिक्षा नीती बनाकर, प्राइवेट सिक्षा दे रहे हैं, और हमारे बच्च अब बड़ी बड़ी लड़ाई लड़ने की बजाए, एक मुद्दे पर, और डीके खापड़े बामसेव के संयोजक थे, उन्होंने कहा, सामप्रदाइक धुरुवी करण का जवाब, सामाजिक धुरुवी करण होता है, जातियों की गोलबंदी और जमात में तबदिल करन जाति को जमात में तबदिल करें, OBC को SC के साथ जोड़े, SC को अपने साथ जोड़े, क्योंकि विभाजन रेका में सब आप खोचते हो, हमसे नीचे कौन है, उसका मजाग बनाओ, और OBC का मजाग मत बनाना, कल मैं एक कारिकम में अपने जिले में था, एक हमारे मित्र थे ब देखो, अगर ये हनुमान के भकत ही रह गए होते, तो यहाँ ना आते, अब दूद में नीबू पड़ गया है, फटना तैं है, अपने आप हनुमान बाहर जाएंगे, OBC समाज के लोगों आपस में तराजू लेकर मत घूमना, कौन प्योर अंबिटकर वादी है, कौन प्य जोड़े रिष्टा जोड़ें, वरना नहीं बचेंगे, हारने का ये हुनर भी आजमाना चाहिए, जंग गर भाई से हो, तो हार जाना चाहिए, और इसलिए मैं तीन जातियों को नाम लेके कह रहा हूं, अहिर खुर्मी कोईरी, ये तीन जातियां अगर मजबूती से, मंच लगाओ साब, अगली बार कारिकम करना मश्रोताओं में बैठा रहूंगा, और यहां कोई कुमार, लुहार, बड़ई, नाई, मोची, उनके घर के नौजवानों को ले आए, हम उन्हें आगे करें, हम खुद पीछे रहकर कंधा दें, 90% लोग जिस दिन ये सीख लेंगे, क अकरे बलिवेदी पर लाए गए, नकाटे टिड़े पादब गए, सीधों पर आरे चलाए गए, बिशधारी को दूद पिलाया गया, केचुए कटिया में फंसाए गए, बलवान का बाल नबाका भया, बलहीन सदा तड़ पाए गए, अगर कमजोर बनेंगे, तो बारी बार नमबर आएगा, आज मुसल्मान मारा जा रहा है, हमको लगता है, हम नहीं बोल रहे हैं, कल हमारे नीचे मारे जाएंगे, दलित मारे जा रहे है, इंद्र मेगवाल मारा गया, तीन साल का, आठ साल का बच्चा, जाती के नाम पर, रोहित वेमुला मारा गया, हमारे लोग मा भूले जाते रहेंगे हम बिखरे रहेंगे नवाज देव बंदी ने लिखा जलते घर को देखने वालों फूस का छपपर आपका है आग के पीछे तेज हवा आगे मुकदर monitor, साथियोंぎ ने जो सम्मान दिया मैं अपने जन्म भूमी से चलकर अपनी कर्म भूमी पे आया था इलहाबाद मेरी मुझे रचा है इस इलहाबाद ने मैं अपने भीतर जब भी बोलता हूँ बहुत वो देखशांत भाशन वो प्राचीर चात संग भवन की याद आती है तमाम लोग जो क्रांतिकारी लोग है वो जहन में याद आते हैं इस क्रांति की जमीन से इस बार भी थोड़ी उर्जा लेकर जा रहा हूँ और दिल्ले लोटकर ये भरोसा रखना चाहता हूँ कि अगर कमंडल को कोई हराएगा तो मंडल हराएगा सब फूट कमंडल जाएंगे हम फिर से मंडल लाएंगे ये लड़ाई लेकर के हम आप से हिम्मत लेकर जा रहे हैं आप से जजबा लेकर जा रहे हैं आप से ताकत लेकर जा रहे हैं जालिमों के जल्म के सामने बेना डरे जैसे फूले लड़े जैसे अमबिटकर लड़े जैसे लुहिया लड़े जैसे कंशीराम लड़े जैसे मंडल लड़े जैसे कबीर रेदास लड़े जैसे तहागत बुद्ध लड़े हम सब मिलकर वो लड़ाई लड़ते रहेंगे आपन झाल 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 झाल